जय श्री कृष्ण। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज मैं आपको जन्माष्टमी से संबंधित जानकारी दे रहा हूं। जन्माष्टमी का यह पर्व भाद्रपद मास के कृष्ण पक्ष की अष्टमी को मनाया जाता है। इस दिन रात 12 बजे भगवान श्री कृष्ण का जन्म हुआ था। रात 12 बजे भगवान श्री कृष्ण का जन्मोत्सव मनाया जाता है और भगवान श्री कृष्ण को उनकी प्रिय चीज अर्पण की जाती है। कृष्ण जन्माष्टमी का यह पर्व बहुत बड़ा पर्व होता है। इस दिन जो महिलाएं व्रत रखती हैं उन्हें पुत्र प्राप्ति होती है। जिस कामना से व्रत किया जाए वह मनोकामना पूरी हो जाती है। जिन दंपतियों को पुत्र प्राप्ति नहीं हुई है उनको इस दिन व्रत अवश्य रखना चाहिए। साथ ही भगवान के सामने कुछ चीजें अर्पण करनी चाहिए जिससे भगवान आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी करेंगे। जन्माष्टमी के दिन पूरे दिन कुछ बातों का विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए। जन्माष्टमी के दिन ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः मंत्र का जाप करना चाहिए। जन्माष्टमी के दिन तामसिक भोजन नहीं करना चाहिए। जन्माष्टमी के दिन किसी से लड़ाई झगड़ा नहीं करना चाहिए। जन्माष्टमी के दिन ब्रह्मचर्य के साथ रहना चाहिए। दोस्तों, जन्माष्टमी के दिन किसी का दिया हुआ भोजन नहीं करना चाहिए। जन्माष्टमी के दिन जो व्यक्ति भगवान को फल अर्पण करते हैं, नैवेद्य अर्पण करते हैं, रात 12 बजे भगवान को भोग लगाने के बाद में वह प्रसाद आपको खाना भी चाहिए। और दो चीजें भगवान को जरूर अर्पण करनी चाहिए। इन दो चीजों को अर्पण करते समय आप अपनी मनोकामना बोलें, आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। भगवान की कृपा से जो आपके मन में इच्छा है वह प्रत्येक इच्छा पूरी होगी। दोस्तों, भगवान श्री कृष्ण का ये जन्म उत्सव बड़े धूमधाम से साथ मनाया जाता है। रात 12 बजे भगवान का अभिषेक किया जाता है। अभिषेक में गाय का दूध और गाय का घी जरूर सम्मिलित करना चाहिए। अभिषेक के बाद में भगवान को वस्त्र धारण कराएं और पालने में उनको विराजमान करें। कृष्ण छठी तक भगवान पालने में ही रहते हैं। उसके बाद उनको मक्खन मिश्री का भोग लगाएं। साथ ही दोस्तों, सबसे पहला है तुलसी पत्र। भगवान को तुलसी पत्र चढ़ाना ना भूलें। मक्खन के साथ में भगवान को तुलसी पत्र आपको जरूर चढ़ाना है। दूसरा है भगवान के सबसे प्रिय चीज मोर पंख। उनके मुकुट में आपको मोर पंख जरूर लगानी चाहिए और साथ ही भगवान को बांसुरी अर्पण करनी चाहिए। मोर पंख भगवान को विशेष प्रिय था और वह सदैव अपने पास रखते थे, इसलिए 5, 7, 11 मोर पंख लेके आए। सबसे पहले सारी मोर पंख के भगवान के सामने अर्पण कर दें। उसमें से एक भगवान को अर्पण करके बाकी आप घर में ला करके रखें। इससे मनोकामना पूरी हो जाती है। जो व्यक्ति इस दिन भगवान को तुलसी पत्र अर्पण करते हैं उनकी प्रत्येक कार्य सिद्ध हो जाते हैं। जो व्यक्ति तुलसी पत्र का नैवेद्य अर्पण भी करता है और खाता भी है, भगवान उसे पुत्र धन प्राप्ति का आशीर्वाद देते हैं। जीवन में आ रही सारी समस्याएं दूर हो जाती हैं।
कृष्ण जन्माष्टमी का यह पर्व बहुत बड़ा पर्व होता है। बड़े उत्साह के साथ में, भक्ति भाव के साथ में यह पर्व मनाया जाता है। भगवान के स्नान का जो जल होता है, पंचामृत होता है, उसे भी पान करना चाहिए। इससे शरीर स्वस्थ होता है और निसंतान दंपतियों को संतान का सुख प्राप्त होता है। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। जय श्री कृष्ण।